हेलो बच्चों, क्या हालचाल, कैसे हैं आप लोग सब? आज आ गए हैं हम लोग इस पेपर को फाइनली पूरा का पूरा एनालाइज करने के लिए। मैंने ये एनालिसिस लेट में क्यों रखा, उसके पीछे एक रीज़न है। सबसे पहले दो रीज़न है। पहली चीज़, एग्जाम जिस दिन होता है मैं उस दिन कभी एनालाइज नहीं करता। उसके पीछे रीज़न क्या होता है पता है? क्योंकि बच्चा ना उस दिन अभी दूसरे पेपर के बारे में सोच रहा होता है, एनालिसिस के चक्कर में एक पेपर के चक्कर में दूसरा पेपर खराब हो जाता है, और वो मैं नहीं चाहता। दूसरी बात, तुरंत पेपर के बाद क्यों नहीं हुआ सर? तुरंत पेपर के बाद मैं अपने सारे बच्चों के लिए भगवान जी से प्रार्थना करने के लिए गया था हरिद्वार, गंगा के दर्शन करने। सबके लिए प्रार्थना कर ली कि प्लीज़ हमारे सारे बच्चों को बढ़िया तरीके से पास करा देना। और आज मैं आ गया हूँ आपके सामने पेपर सॉल्व करने के लिए। सर इससे पहले मैं पेपर सॉल्व करूँ, मैं आपको ना कुछ बताना चाहता हूँ, ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। ये जो पेपर हुआ है आईसीएआई का, ये अब तक का since May 2018 till today is the best paper ever set by ICAI। हम मई 2018 से अभी तक का बता रहे हैं। Not that it is difficult, वो तो बिल्कुल नहीं है, but the best part is it is where student थोड़ा सा सोचेगा आंसर लिखने से पहले। देर आर सर्टेन क्वेश्चंस जिसको मैंने गुड लिख के इस पेपर में लिखा है, which are actually good questions. मतलब वो क्वेश्चंस करने के बाद ऐसा लग रहा है कि हाँ भैया बढ़िया क्वेश्चन है। और पता है वो क्वेश्चन कैसे क्वेश्चन है? वो क्वेश्चन ऐसे हैं कि जब हम लोग क्लास में पढ़ा रहे होते हैं, कुछ बातें कहते हैं और फिर बोलते हैं अगर ये ऐसा हुआ तो ये है प्रोविजन, मान लो ऐसा नहीं हुआ तो ये हो जाएगा प्रोविजन। उस तरह के क्वेश्चन उठा के दिए गए हैं पेपर में। सो बहुत ही बढ़िया पेपर है। तो चलिए सर शुरू करते हैं, पेपर के बारे में डिस्कशन करते हैं। आइए सर, 15 सितंबर को हमारा पेपर हुआ था, यहाँ पर डेट है, और आज हम लोग इसको सॉल्व करना है। सर इवन मैं ये भी बोलूँगा कि जो बच्चा Jan 25 वाला भी ये वीडियो देख रहा है, कृपा करके ध्यान से वीडियो देखना, क्योंकि तुम्हारा पेपर अब इसी लेवल पर होगा। Yes, ICAI is changing the paper pattern now. अब जो पेपर पैटर्न होगा, papers will be based on knowledge rather than रट्टाफिकेशन। तो वो होता है ना, वहां से रट लूं जाके यहां पर कर दूंगा, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो केस स्टडी नहीं बनेगा। ठीक है sir, was the paper difficult? No sir, paper was average, but the thing which was tricky was the paper was lengthy. Paper में बहुत लेंथ थी। तो अभी एक चीज क्लैरिफाई करता हूं मैं, अगर कोई भी कभी भी 2 नंबर या 3 नंबर का क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है, हमको भी नहीं पता था कि 2 नंबर में केस स्टडी दे देंगे ये, बट अगर 2 या 3 नंबर का क्वेश्चन आ रहा है तो अगर आपको पेपर लेंथी लग रहा है तो उस केस में आपको क्या करना चाहिए, आप सिर्फ लॉ और कंक्लूजन लिखिए, फैक्ट मत लिखिए।
लेकिन अगर 4 से 7 नंबर के बीच का क्वेश्चन है तो भैया लॉ, फैक्ट, कंक्लूजन तीनों लिखना जरूरी है। ओके, चलिए अब इस माइंडसेट के साथ शुरू करते हैं अपना पहला क्वेश्चन। जो पहला क्वेश्चन है वो है क्या कि Mister L let out his residential house to M for 50,000 per month for a period of 1 year, एक साल के लिए। According to the rent agreement electricity will be paid by L. इन्होंने बोला भैया इलेक्ट्रिसिटी मिस्टर एल पेमेंट करेंगे, but L could not pay the electricity due for 5 months. 5 महीने तक उसने इलेक्ट्रिसिटी पेमेंट नहीं की क्योंकि कुछ फाइनेंशियल हार्डशिप रही होगी, बेचारा कमजोर वमजोर होगा दिमागी रूप से। सर वैसे तो हमारे बच्चे भी हैं, अरे मतलब वो ज़्यादा कमज़ोर होगा, एक बार चेक कर ले, रिकॉर्डिंग हो रही है ना बढ़िया तरीके से, हाँ ठीक है ओके। तो भैया कमज़ोर होगा। अब हुआ क्या, जो उसका मकान मालिक है उसने पूरा इलेक्ट्रिसिटी पेमेंट कर दिया, ठीक है। तो अब बात यह है क्या जो आ, मतलब जो दूसरा आदमी है, ठीक है, जो आ, मिस्टर एम है, जो मकान टेनेंट है, जो टेनेंट ने पेमेंट कर दिया, ठीक है, मकान मालिक को करना था, टेनेंट ने कर दिया, तो क्या टेनेंट मकान मालिक से रिकवर कर सकता है? हाँ सर कर सकता है। एक बहुत ही यूनिक पॉइंट है, याद है section number 69, payment by an interested person, quasi contract में आता है। This is a quasi contract as per section number 69, payment के shall be made by an interested person. इतना ईजी है, बट बात यह ये उस एरिया से उठा के पूछा गया है कॉन्ट्रैक्ट का जहां से बच्चा एक्सपेक्ट नहीं करेगा, लेकिन है easy. Next, Mister A offered to sell 25 chairs to B at 1500 per chair. देखो सर ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, ये भी उस एरिया से आया है जहां से क्वेश्चन कभी कभी आता है। तो 25 चेयर 1500 रुपए में करने की बात हुई, कब हुई सर? 12 तारीख को। A promise B that he would keep the offer open till 15। उसने 12 तारीख को किया, बोला हम ऑफर 15 तारीख तक ओपन रखेंगे, मतलब 12 फरवरी को ऑफर दिया गया है जो 15 तारीख तक ओपन है फॉर एक्सेप्टेंस, ठीक है। However on 13 he sold those chairs to Mister C. अब उसने क्या किया, 13 तारीख को ही जो ए जिसने ऑफर दिया था उसने सारी चेयर बेच दी without knowledge of B. B ने एक्सेप्टेंस कब दिया? 14। तो बच्चे को यह समझना चाहिए कि एक्सेप्टेंस के पहले ही उसने सामने वाले ने किसी और को चेयर बेच दिया है। इसका मतलब क्या है? There is an automatic revocation, the offer has been revoked. इससे हमें क्या समझ में आता है? The offer has been revoked, ठीक है, the offer has been revoked. अब बात यह, मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड क्यों कर रहा हूँ? एक्चुअली प्रॉब्लम ये अपने लाइव जाने वाले थे ये लेक्चर के साथ, बट कुछ दिक्कत आ रही है और आज संडे कोई अवेलेबल नहीं है, तो मैं स्ट्रीम पे क्लिक कर रहा हूँ, दिखा रहा है स्ट्रीम सर्वर नॉट फाउंड, ये दिक्कत आ रही है। इसी वजह से मैं इसको रिकॉर्डेड कर दे रहा हूँ, जिससे बच्चों को आज के आज ये मिल जाए कैसे भी करके, ठीक है। अब तुम बोलोगे सर ये 2 नंबर के लायक है, देखो सर टेक्निकली तो है, बस लॉ और वो लिखना था। लॉ में लिखना था section 4 that communication of acceptance is only complete for the offeree when the offerer gets to know about it, which will happen on 14th. Since the sale is made on 13th, ठीक है, ऑफर का रिवोकेशन हो गया and it is very well valid, तो कोई डैमेजेस नहीं मिलेंगे। देखो ना, लास्ट पॉइंट पॉइंट चुन चुन के क्वेश्चन उठाया। उसके बाद ये एक क्वेश्चन था कि मिस्टर ए एक फिलेंथ्रोपिस्ट है, ऑर्फनेज चलाता है, ठीक है, उसने मिस्टर एस उसका एक दोस्त है, उसके एस ने बोला कि भाई आ, मैं तेरे ऑर्फनेज में डोनेशन करूंगा, ये जो बच्चा है जिसको 2 लाख रुपए चाहिए कैंसर ट्रीटमेंट के लिए मैं दूंगा। अब वो बच्चे की ना तबीयत बहुत ख़राब हो गई, ठीक है, उस बच्चे की तबीयत बहुत ख़राब हो गई। तो अब उस बच्चे की तबीयत ख़राब होने की वजह से, उस बच्चे की तबीयत ख़राब होने की वजह से हुआ क्या, मिस्टर एस ए ने उसको हॉस्पिटल लेके गया वो, और उसने 1.5 लाख इंकर कर दिया उस आदमी के ऊपर, उस बच्चे के ऊपर। अब वो एस से मांग रहा है कि भाई तूने प्रॉमिस किया था 2 लाख, एस बोलता है नहीं दूंगा। तो अब आपको अगर याद हो सेक्शन नंबर 25 में एक लास्ट पॉइंट था चैरिटी, कि अगर चैरिटी के लिए आपने एंगेज किया है तो वो भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट होता है और उसमें भी सामने वाला आपको सू कर सकता है अगर आप लाइबिलिटी पेमेंट ना करो तो। गौरी मोहम्मद वर्सेस केदारनाथ इसका केस स्टडी था सेक्शन नंबर 25 का, ठीक है। तो क्या यहाँ पर एक्शन लिया जा सकता है? The answer is yes, ठीक है। अच्छा, अब आया सर कमाल का क्वेश्चन, ये मतलब एक्चुअली क्वेश्चन भी कमाल का है, ठीक है, और इस पर डिबेट भी कमाल की है। देखिए सर, पहली बात, ओपीसी में नॉमिनी कौन बन सकता है? For a person to be nominee in the OPC he needs to have the same qualification जो एक मेंबर की होती है। So he needs to be an Indian citizen, ठीक है, whether or not resident in India, और उसको प्रीवियस ईयर में भारत देश में 120 दिन रहना है। यस, एक फिनेंशियल ईयर में 120 दिन रहना है। ये तीन कंडीशन है आपको नॉमिनी बनाने के लिए। अब इसमें पहली चीज पूछी गई कि ये जो रॉबर्ट है ये इंडियन सिटीजन है, ठीक है, and a resident in India है, चलो वो भी ठीक है, वो भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, रेसिडेंट भी है सिटीजन भी, very good. He shifted his residence to US on 31st 22 and has not returned to India till 1st January. और ये भारत देश में 1 जनवरी तक आया ही नहीं, तो वो जो 120 डेज की कंप्लायंस है to stay in India for 120 days, वो तो पूरा ही हुआ ही नहीं, ठीक है, क्योंकि इंडिया में तो 120 डेज वो प्रीवियस ईयर में रहा ही नहीं, क्योंकि यहां पर लिख क्या रहा है, has not returned in India till January 1st 2024। अगर मान लो जनवरी 24 को आ भी गया तो उस दिन तो नॉमिनी बनाने के लिए हम प्रीवियस ईयर चेक करेंगे ना, which is the year of what, which is the year of what. अगर हम 24 तारीख, तो वो बोलता है immediately preceding previous year provision में, तो 1/4/24 ये कौन सा ईयर है, ये है 2023-24। तो हम लोग देखेंगे कौन से साल में, 2022-23 में देखेंगे, इमीडिएटली प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में देखेंगे, ठीक है। तो उसमें तो 120 डेज रहा ही नहीं है, वो तो भारत देश के बाहर है, ठीक है, है ना। 31 मई को उसने शिफ्ट कर लिया था ना, 31 मई को उसने शिफ्ट कर लिया था, तो कितने दिन रहा वो इंडिया में, अगर आप कैलकुलेट करो तो वो रहा जुलाई, ठीक है, जुलाई, अगस्त, नहीं सॉरी, अप्रैल, मई, हाँ अप्रैल और मई, दो महीना तो रहा, 60 डेज तो रहा खाली, तो नहीं हुआ। नेक्स्ट दिनकर, ये भी इंडियन सिटीजन है, चलो ठीक है, नॉन रेसिडेंट है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Came to India on employment on 1 April, has been continuously staying in India since then. कुछ लोग पता है इसका आंसर क्या लिखे हैं कि या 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 हो जाएगा हो जाएगा, क्यों? क्योंकि उनको ये कंटिन्यूअसली दिख गया। अरे बेटा कॉमन सेंस नाम की अभी एक चीज होती है, आपको किस दिन नॉमिनी बनाते हुए देखना चाह रहे हैं हम? 1 जनवरी 2024, प्रोविजन खोल के देखिए, उसमें लिखा है इमीडिएटली प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर। तो ये प्रीवियस ईयर कौन सा है? 23-24 है, इसका इमीडिएटली प्रीसीडिंग कौन सा होगा? 22-23 होगा। 22-23 में क्या आप 120 डेज इंडिया में हैं? The answer is no, क्योंकि वो तो फर्स्ट टाइम आ रहा है ना। 22-23 में तो फर्स्ट टाइम आ रहा था, 23 के एंड में घुसा है भारत में। और तुम अभी अब यहां पर बच्चा इमोशनल कैसे हो गया पता है? उसको 120 डेज याद था, लेकिन 120 days in the previous year याद नहीं था, उसी में कंफ्यूज हो गया बेचारा। तो इमीडिएटली प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर है ना, ऊपर वाले में है ना नीचे वाले में अलाउड है, दोनों में अलाउड नहीं। Next, advice Kamal regarding the eligibility to earn procedure to be followed for changing. अच्छा, procedure to be followed for changing the name of the nominee. अब देखो यहां पर आईसीआई ने चीटिंग की है एक तो, ठीक है, क्या चीटिंग की है मैं बता देता हूं। ये जो प्रोसीडियर पर फॉलोइंग नेम है ना भाई, ये इंस्टीट्यूट मटेरियल में है ही नहीं फाउंडेशन की, ये फाउंडेशन की इंस्टीट्यूट मटेरियल में है ही नहीं। तो भैया आईसीआई जी, मेरी इस वीडियो के द्वारा आपसे अपील है कि प्लीज़ इसके बारे में कुछ करिए, क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ ये इंटर की किताब में है, फाउंडेशन की किताब में तो आपने ये छापा ही नहीं है। जैसे फाउंडेशन की किताब में ये डाला नहीं है आपने, इंटर की किताब में दिया हुआ है आईएनसी 3 फॉर्म सबमिट करना पड़ता है आपको 30 डेज के अंदर अंदर, सॉरी 15 डेज के अंदर अंदर एक नए आरओसी को, मतलब एक नए मेंबर को नॉमिनी अपॉइंट करने के लिए आदमी को, और आईएनसी 4 आपको सबमिट करना पड़ता है रीजंस बताते हुए कि पुराना वाला छोड़ के क्यों गया है 30 डेज में। ठीक है, चलो एक बार चेक भी करा देते हैं बच्चों के सामने कि क्या ये इंस्टीट्यूट मटेरियल में दिया है या नहीं दिया है, वरना बच्चे बोलेंगे नहीं सर दिया हुआ है। चलो देख लेते हैं, हमको भी एक बार पता चल जाएगा, है ना। आओ सर देखते हैं, ओपीसी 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 ओपीसी, आइए ये देखिए, ये ओपीसी का पॉइंट है, ठीक है। आ, ये नया मटेरियल ही है, इमीडिएटली प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर दिया है और कोई भी मेथड नहीं दिया हुआ है चेंज करने के लिए, कोई I N C three four के बारे में बात नहीं है, कोई कोई डिस्कशन नहीं है यहाँ पे। तो प्लीज़ आईसीआई इस चीज़ के बारे में थोड़ा गौर फरमाइए, वो क्वेश्चन तो मत पूछा करिए जो पेपर में है ही नहीं, ठीक है, प्लीज़। ये एक बढ़िया क्वेश्चन था डॉर्मेंट कंपनी वाला, वो मैंने बोला भी था एग्जाम के आ, सुबह भी जिस दिन रिवाइज करा रहा था कि डॉर्मेंट कंपनी आएगा। क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा है कि एक कंपनी है जिसने एक पेटेंट होल्ड करती है कंपनी एक नए प्रोडक्ट का, उसने पिछले दो साल में कोई ट्रांजैक्शन नहीं किए एक्सेप्ट उसने एक प्लांट एंड मशीनरी का ऑर्डर प्लेस किया है एक करोड़ रुपए का। बताओ ये डॉर्मेंट का स्टेटस ले सकता है कि नहीं? सुनिए पहली बात, यहां पर ना एक कंफ्यूजन है बच्चे के दिमाग में, ठीक है। वो बोलता है सर कि डॉर्मेंट कंपनी का स्टेटस तो मैं डायरेक्टली भी ले सकता हूँ, फिर ये क्वेश्चन कहाँ से रेलेवेंट हुआ? ये क्वेश्चन रेलेवेंट इसलिए है क्योंकि कभी कभार क्या होता है ना, क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ के हमको समझ में आना चाहिए क्वेश्चन हमसे मांग क्या रहा है। एक्चुअली जब आप इस क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि क्वेश्चन आपसे इनएक्टिव कंपनी मांग रहा है। The ask of the question from you is of an inactive company, कि पहले आप बताओ ये कंपनी इनएक्टिव है कि नहीं, फिर बताओ इनएक्टिव होने की वजह से इसको डॉर्मेंट बनना चाहिए कि नहीं। ये क्वेश्चन आपसे मांग रहा है। So you got to understand the demand of the question. यहां पर बोला गया है सर कि पिछले दो साल में इसने सिर्फ एक ऑर्डर प्लेस किया है मशीन का। अब हमको पता है कौन सी चीज सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन नहीं होती है इनएक्टिव बनाने के लिए, वो है माफ। एम, अगर आप मेंटेनेंस के एक्सपेंसेस दे रहे हो, ए किसी एक्ट की रिक्वायरमेंट फुलफिल करने के लिए कुछ कर रहे हो, ए अलॉटमेंट के लिए कर रहे हो, और एफ अगर आप फीस पेमेंट कर रहे हो रजिस्ट्रार को, माफ। इन चार केसेस के अंदर हमको ये भली भांति पता है कि भैया ये जो पैसा का पेमेंट है, ठीक है, ये जो पैसा का पेमेंट है, ये जो एक करोड़ रुपए का पेमेंट है, जो एक करोड़ रुपए एक्सेस दिया जा रहा है, ये वन सी आर का पेमेंट, ये जो डाउन पेमेंट किया जा रहा है, ये क्या सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्ट नॉट सिग्निफिकेंट की लिस्ट में आता है? The answer is no, not in list. तो ये क्या हो गया सर? ये हो गया सिग्निफिकेंट। और क्योंकि ये सिग्निफिकेंट है तो ये कंपनी क्या इनएक्टिव है? द आंसर इज ये कंपनी इनएक्टिव नहीं है, तो क्या ये डॉर्मेंट का स्टेटस लेगी? The answer is no. अच्छा क्वेश्चन, ठीक है, वही मैं बोल रहा हूँ ना, अब ये लोग सीधा सीधा चीजें नहीं पूछते, घुमा के पूछते हैं। पूछना वही चाहते हैं, बस घुमा के। जैसे देखो ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, if a partner is otherwise expelled the expulsion is null and void. हाँ सर, पार्टनर को पार्टनरशिप फर्म से एक्सपेल करने के लिए तीन कंडीशन चाहिए होती है। उनका रिमूवल गुड फेथ में होना चाहिए, It should be by an express promise under the agreement and it shall be supported by majority. साथ ही साथ जब आप किसी पार्टनर को पार्टनरशिप फर्म से निकाल रहे हो, you should give him an opportunity of being heard. उसको एक नोटिस दिए जानी चाहिए और जो रिमूवल होना चाहिए वो पार्टनरशिप फर्म के बेस्ट इंटरेस्ट में होना चाहिए। ठीक है, next, the partner who is expelled will cease to be liable to the third party. Yes sir, जिस दिन पार्टनर को पार्टनरशिप फर्म से निकाला जाता है, पार्टनरशिप फर्म पब्लिक नोटिस दे देता है। सेम जो रिटायरमेंट की कंडीशन है इस पर भी अप्लाई होगी। उस दिन के बाद से पार्टनर थर्ड पार्टी को रिस्पॉन्सिबल नहीं होता एक्सपल्शन के बाद से, लेकिन नोटिस की डेट के बाद से। अब प्रॉब्लम क्या है पता है, बच्चा क्यों बोल रहा है पेपर बहुत लेंदी है? क्योंकि है अभी तक इस वीडियो में 20 मिनट हो गए, 22 मिनट हो गए, ठीक है, और मैं तो सिर्फ डिस्कस कर रहा हूँ, मैं लिखा भी नहीं हूँ, तो भी मेरे को एक क्वेश्चन में 22 मिनट लग गए। इसमें एक्चुअल में कितने क्वेश्चन हैं तुम देखो, 1 2 3 4 4 5 6 7, 7 क्वेश्चन आपने दिए हैं बच्चे को 20 नंबर के लिए। तो थोड़ा सा सर, मतलब थोड़ा तो कंसिडरेट बनना पड़ेगा सर, ऐसे ऐसे तो नहीं चलेगा। ठीक है, 20 मिनट आप दे रहे हो एक क्वेश्चन के हिसाब से, अगर 180 नंबर का पेपर है, मतलब 100 नंबर का पेपर है, आप 180 मिनट दे रहे हो तो 1.8 मिनट हुआ। ठीक है, 1.8 मिनट इंटू 20 मिनट्स, जो एक क्वेश्चन के लिए, मतलब एक मार्क्स के हिसाब से अगर मैं करूं तो ये आता है सर आपका, आप देखो मैं वाजिब बात करता हूँ, बनिया आदमी हूँ मैं, वाजिब बात करता हूँ। अब बच्चा को देखो पेपर बहुत बढ़िया है, लेकिन इसका ये मतलब थोड़ी ना है कि आप बच्चों को एक्सप्लॉइट करोगे सर। ये देखो 36 मिनट्स मिलने चाहिए, ठीक है, एक क्वेश्चन 20 नंबर के लिए। आप इसको 7 से गुना कर दो, 36 को डिवाइड कर दो, सिर्फ 5 मिनट मिल रहे हैं एक बच्चे को। अरे जिसमें से 1.5 मिनट तो बच्चे को क्वेश्चन पढ़ने में लगेगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि एकदम लप्पू क्वेश्चन है, क्वेश्चन में स्किल है आपके, ठीक है, सोचने वाला है। 1.5 मिनट पढ़ने में लगेगा, 1 मिनट सोचने में लगेगा, 2.5 मिनट तो यही चलेगा। अब 2.5 मिनट में वो क्या फॉर्मेशन करेगा sir? Sir number of questions थोड़े कम करिए और वेटेज थोड़ी बढ़ाइए, बस इतना ही बोलूंगा मैं। चलिए आगे चलते हैं। अब एक क्वेश्चन आया, R K traders made a contract with C K traders for the purchase of 2000 KG of basmati rice. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। बेसिकली हुआ क्या है, 2000 केजी बासमती राइस खरीदने की बात हुई है। जो सेलर, जो बायर है वो स्पेसिफिकली बोल दिया है कि छत्तीसगढ़ में जो चावल उगता है वो चाहिए, और वो भी पिंक कलर के बैग में चाहिए। मतलब उसने स्पेसिफाई कर दिया है डिलीवरेबल स्टेट में तब माने जाएंगे goods, specific goods deliverable state में तब माने जाएंगे जब पिंक कलर के बैगेज में रखे जाएं, बिना उसके नहीं।
सेलर अग्री भी कर गया उसी चीज पर, लेकिन हुआ क्या, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, 1800 केजी महाराष्ट्र वाले डाल दिए, छत्तीसगढ़ की जगह महाराष्ट्र का चावल डाल दिया सफेद कलर में, और 200 केजी छत्तीसगढ़ का डाल दिया 25 केजी के पैकेट में पिंक कलर में। तो प्रॉब्लम क्या क्या हुई है, पहले तो चावल गलत है, ठीक है, दूसरा दूसरा पहले तो चावल गलत है, दूसरा क्वांटिटी भी गलत है, और तीसरा प्लास्टिक का कलर भी गलत है। तो तीन चीजें गलत है, प्लास्टिक गलत है, क्वांटिटी ऑफ चावल गलत है, और क्वालिटी ऑफ चावल भी गलत है। तो हमसे ये पूछता है क्या बायर रिजेक्ट कर सकता है? एकदम रिजेक्ट कर सकता है सर। कितने सेक्शन लगाने हैं इसमें, ठीक है, भर के लग सकते हैं। इसमें पंद्रह भी लग रहा है, सेल बाय डिस्क्रिप्शन मैच नहीं किया, सिक्सटीन भी लग रहा है, क्वालिटी फिटनेस भी मैच नहीं किया, सेक्शन ट्वेंटी भी लग रहा है, स्पेसिफिक गुड्स वाला मैच नहीं किया, और साथ ही साथ section number with great power comes great responsibility section forty three भी लग रहा है, buyer's right to reject the goods. आपको एक भी डाल सकते हो, चारों भी लिख सकते हो, जो सा आपको मन है, सब लग रहे हैं यहाँ पर, सारे के सारे अप्लाई हो रहे हैं, ठीक है, सारे के सारे अप्लाई हो रहे हैं। अब बोलता है क्या sir, on the other hand क्या बायर एक्सेप्ट कर सकता है इंटायर क्वांटिटी? हाँ सर एक्सेप्ट कर सकता है और डैमेजेस ले लेगा। तो ये कौन सा सेक्शन लग जाएगा, नीचे वाले में, अदर वाले में लग जाएगा सेक्शन नंबर थर्टीन। वो है ना कंडीशन ट्रीटेड एज वारंटी, वो वाला लग जाएगा, the buyer elects to treat condition as warranty. अब सर ये चार नंबर का नहीं होना चाहिए था, ये पांच या छह नंबर का होना चाहिए था, तो आपने चार नंबर का दिया क्योंकि आपको तीन नंबर का एक और क्वेश्चन घुसाना था इसमें जबरदस्ती। चलो ठीक है, हमारे से जो बच्चे कर रहे थे उनको तो पता ही है, ये हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट में भी था। क्या है क्वेश्चन, एक पार्टी ने दूसरे पार्टी को प्रॉमिस किया हम तुमको लैपटॉप बेचेंगे, प्राइस तीसरे पार्टी को डिसाइड करना है, उनमें से एक पार्टी उस तीसरे पार्टी को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहा है कि मेरे फेवर में करो, तो उस पार्टी ने रिफ्यूज कर दिया। वैसे भी वो इन्फ्लुएंस करना चाहता तो उस पार्टी का राइट चला जाता है वॉइड। अब बात यह है, जो पार्टी लैपटॉप सेल कर रहा था वो मना कर रहा है देने से, बोला मैं नहीं दूंगा, ठीक है, क्योंकि प्राइस तो डिसाइड हुआ नहीं। अब आपसे यह पूछा जा रहा है, मान लो कि अगर वो डिलीवर करने के लिए अग्री नहीं करता तो क्या दूसरा पार्टी उससे जबरदस्ती लैपटॉप ले सकता है? द आंसर इज यस, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है, क्योंकि any contract is valid and sale contract where price has not been discussed, price is there, discuss नहीं हुआ, तो इन दैट केस में आपको क्या देना पड़ेगा, रीजनेबल प्राइस देना पड़ेगा। So as per section number nine and section number ten ये बिल्कुल वैलिड होगा। प्राइस वाला क्वेश्चन हम हमेशा इंपॉर्टेंट मार्क करवाते हैं, ये कभी ना कभी घूम फिर के आता ही आता है।
ओके, अब आया सर कॉर्पोरेट व्हील। अब कॉर्पोरेट व्हील पे जो क्वेश्चन आया है इसके ऊपर तो वाईटी पर देखो एग्जाम के डेढ़ दिन पहले, ठीक है, एक चीज देखो, आपको क्यों मैं बोलता हूं पता है कि टीचर जब आपने एक चुन लिया और जब आपने इंडिया के नंबर वन टीचर को चुना है तो आपको अंत तक भरोसा रखना चाहिए, आपको जो कराया जा रहा है उस पर आपको भरोसा रखना चाहिए। देखिए आपके एग्जाम के टाइम में रिवीजन कराते दौरान, ठीक है, जब मैं वन शॉट ले रहा था तो मैं चाहता तो वन शॉट सबका सबके साथ ले लेता, है ना, कर ही सकता था, कौन रोक लेता मेरे को। लेकिन मैंने उधर कंपनीज एक्ट का वन शॉट लिया उस दिन, ठीक है, उस दिन लिया कंपनीज एक्ट का वन शॉट, बट मैंने एक अलग से वीडियो बनाया, उसी दिन का है, देख लो तुमको दिखा देता हूं, एक अलग से वीडियो बनाया जानबूझ के, ठीक है, सिर्फ किस लिए, ठीक है, ये most important case study for September attempt. इसके पीछे रीजन क्या था पता है? सिर्फ और सिर्फ इसलिए मैंने बनाया क्योंकि मेरे को लगा था कि ये आएगा। And next day in the paper they asked it for five marks. तो दस मिनट का वीडियो अगर आपने देखा था, इसने आपको तीन केसेस बोले हैं लिफ्टिंग अप के कॉर्पोरेट व्हील के लिए, तो दस मिनट के वीडियो में आपके पांच नंबर बन गए। मेरे को पूछ क्या रहा है कि क्या कॉर्पोरेट व्हील लिफ्ट होती है? हाँ सर होती है। बोला किस केसेस में होती है? तीन केस में होती है। पहला वाला एलियन एनिमी, ठीक है, एलियन एनिमी का केस क्या था? डायलेमर वर्सेस कॉन्टिनेंटल टायर। दूसरा आप लिख सकते हो मिसकंडक्ट। मिसकंडक्ट का केस कौन सा था? Guilford motor versus mister Horn. तीसरा लिख सकते हो टैक्स इवेजन का। टैक्स इवेजन का केस कौन सा था? Dinshaw Mackenzie Petit versus commissioner of income tax, ठीक है, ओके। कुछ नए क्वेश्चंस भी देखने मिले पेपर में, मतलब आईसीएआई अब फाइनली उन एरियाज में घुस रहा है जिस एरिया पे कभी सवाल नहीं पूछा गया। तो next time around sale of goods act section number 25 reservation of title of disposal will be asked in the paper. I have that feeling, क्योंकि अभी तक वो आया नहीं है कभी भी, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन कभी भी नहीं आया था। What is the effect of memorandum and article when registered? बहुत छोटा सा है, सेक्शन नंबर टेन है, कोना में लिखा है पेपर में। इंटर में भी क्वेश्चन आया है इसके ऊपर, आता है। फाउंडेशन में तो कभी देखते भी नहीं बच्चे ये क्वेश्चन, सेक्शन नंबर टेन कहाँ है, कोना में नीचे में लिखा हुआ है। बेसिकली इफेक्ट क्या होता है मेमोरेंडम और आर्टिकल का, जब मेंबर्स मेमोरेंडम और आर्टिकल को साइन करते हैं तो मेंबर्स कंपनी से बाइंड हो जाते हैं, ठीक है, कि मतलब कंपनी के एक्टिविटी के, मतलब मेंबर्स जो भी कर रहे हैं उसका लॉस प्रॉफिट कंपनी को बेयर करना है, बट मेंबर्स आपस में एक दूसरे से बाइंड नहीं होते। मतलब अगर फलाना मेंबर ने कोई फ्रॉड कर दिया उसके चक्कर में मेरे को लाइबिलिटी नहीं आएगी just because I am in the same company, वो नहीं आएगा। So memorandum and article sign करने से you get into a relationship with the company but not with other members. That is the effect of signing the memorandum under section number ten. ये नया क्वेश्चन था इसलिए मैंने गुड लिखा है, कुछ कुछ क्वेश्चंस पे मैंने गुड लिखा है। एलएलपी का तो भैया लाजवाब क्वेश्चन पूछा, मजा आ गया। मतलब जिस बच्चे ने इंपॉर्टेंट सेक्शन की लिस्ट देख ली थी ना, छह नंबर यहां बन गए।
एलएलपी में एक क्वेश्चन पूछा, नाम चेंज करने का प्रोविजन क्या है? सेक्शन 17 के हिसाब से है कि मान लीजिए अगर आपका नाम किसी से आइडेंटिकल है या ट्रेडमार्क आइडेंटिकल है, ट्रेडमार्क के केस में 3 साल है, नाम के केस में कितना भी, और वो आदमी आके सीजी को कंप्लेन कर दे कि भैया ये आदमी मेरा नाम कॉपी कर रहा है, तो आपको सीजी देगा 3 महीना जिसमें आपको नाम चेंज करना है। अगर आपने नाम 3 महीने में खुद चेंज कर लिया तो नाम चेंज करने से 15 दिन के अंदर अंदर आप आरओसी को इन्फॉर्म कर दो कि भैया मैंने अपना नाम चेंज कर लिया एज एन एलएलपी। उस 15 दिन में जब आप इन्फॉर्म कर दोगे, विद इन 30 डेज आरओसी आपको दे देगा सर्टिफिकेट, नया certificate of registration with the change name. ठीक है, अगर आप नहीं करते तो उस केस में सेंट्रल गवर्नमेंट आपका नाम चेंज कर देगा, that is MCA कर देगा, और वही आरओसी को इन्फॉर्म कर देगा कि भैया आपको नया सर्टिफिकेट दे दे। इस केस में कोई डेज नहीं है और इस सेक्शन में कोई पेनल्टी भी नहीं है, होनी चाहिए बट है नहीं। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, ईजी था। फिर आया sir what is a small company? तो small small LLP it is defined under section 2TA। What is a small LLP? Small LLP मतलब वो एलएलपी जिसमें paid up share, sorry contribution of partners 25 lakh को क्रॉस नहीं करता और such higher amount as may be prescribed not exceeding 5 crore. Similarly आपका जो टर्नओवर है वो 40 लाख को क्रॉस नहीं करता। ठीक है, तो अगर 25 लाख और 40 लाख के अंदर है कंट्रीब्यूशन और टर्नओवर तो आप स्मॉल एलएलपी माने जाते हो। अब 2 नंबर के लिए यार कम से कम 3 तो देना चाहिए इसके लिए। इन्होंने ना बड़े बड़े क्वेश्चन में कम कम नंबर देके पेपर की लेंथ इनलार्ज कर दी है। पेपर डिफिकल्ट नहीं है, मैं फिर बोल रहा हूँ, पेपर लेंदी है, और क्योंकि पेपर लेंदी है ना तो बच्चे को डिफिकल्ट लग रहा है। जैसे देखो अब ये जो क्वेश्चन था 3A, मैं बोलता हूँ ना ये सब सब चीज़ क्या होती है, रेगुलर कोर्स के दौरान ना टीचर कभी क्लास में कोई चीज़ समझाने लगता है। ठीक है, मेरे को ये क्वेश्चन देख के मेंटालिटी समझ में आता है कि एक टीचर ने बनाई है जो रेगुलर कोर्स में पढ़ाता है, क्योंकि वही ये दिमाग लगा सकता है। जैसे हुआ क्या है, मान लो ए और बी एक पार्टनर है पार्टनरशिप फर्म में, ठीक है, अब बी ने सी को दिखा दिया कि वो सी भी एक पार्टनर है जबकि सी पार्टनर है नहीं। अब यहां पे तो आप लोग का दिमाग चल गया कि पार्टनर बाय एस्टॉपेल है कि सी इज लायबल। अब यहां पर ये कहानी देखो, ये टीचर ही क्लास में ये कहानी बनाता है और कोई नहीं। अब बोल क्या रहे हैं, सी ने डी को बोला कि सी पार्टनर है, ठीक है, सी ने डी को बोला कि डी पार्टनर है, ठीक है। देखो, Ram and Shyam are partners in a partnership firm, Gopal a renowned businessman is their common friend. Ram introduce Gopal to Sundar a supplier as his newly joined partner. Gopal को सब पता है लेकिन गोपाल कुछ बोलता नहीं है। The information about Gopal being a partner was shared by Sundar. अब वो सुंदर क्या करता है, जो थर्ड पार्टी है, मतलब सी ने ना ई के सामने दिखाया कि वो पार्टनर है, ठीक है। अब ई क्या करता है, ई जाके डी को बताता है एक दूसरे आदमी को कि भाई तेरे को पता है वो जो फलाना बड़ा बिजनेसमैन है ना वो पार्टनर है उस फर्म में। अब पूछा यह जा रहा है कि अगर एक लाइबिलिटी आती है ठीक है, तो डी के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा? सर क्या डी के लिए पार्टनरशिप फर्म रिस्पॉन्सिबल होगा? नहीं। आप पार्टनर बाय एस्टॉपल का डेफिनेशन पढ़ो जाके, वो क्या बोलता है, where a person by his conduct और by another person is disclose to be a partner in the partnership firm while he is actually not. मतलब जहां पर डिस्क्लोजर पार्टनर्स ने किया है, राम और श्याम ने तो गोपाल को पार्टनर दिखाया था ना सुंदर को, तो सुंदर जो पैसा कम पार्टनरशिप फर्म को देगा क्योंकि गोपाल दिखा रहा है, ठीक है, श्याम दिखा रहा है, गोपाल दिखा रहा है, उसके लिए फर्म लायबल होगा। लेकिन सुंदर ने जिसको जाके बोला उसके लिए फर्म लायबल थोड़ी ना होगा, वो, वो तो अफवाह है, लोग तो कितनी भी फैलाते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, एक टीचर के ही दिमाग से ये क्वेश्चन निकल के आ सकता है, वरना नहीं निकलेगा ही। तो अल्टीमेटली क्या होगा सर, ठीक है, कि भैया गोपाल सुंदर को रिस्पॉन्सिबल होगा लेकिन माधव को नहीं होगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया। अच्छा, ये एक और नया क्वेश्चन आया है, ठीक है, ये वो सेक्शन है सेक्शन नंबर 23, जिसका नाम बुक में है effect on admission of a partner, effect on admission of partner. अब पता है सारे बच्चे इस एडमिशन को पार्टनर का एडमिशन सोचते हैं, बट ये सेक्शन तो वो है ही नहीं, ये सेक्शन है एडमिशन मतलब एक्सेप्टेंस। यहां पर एडमिशन मतलब पार्टनर का आना नहीं है, यहां पर एडमिशन मतलब एक्सेप्टेंस है, ठीक है। नॉर्मली क्या होता है कि जब एक पार्टनर पार्टनरशिप फर्म में आता है तो वो उस दिन की एंट्री के बाद की एक्टिविटी के लिए अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है उसकी। ये सेक्शन नंबर 23 क्या बोलता है कि अगर एक पार्टनर पार्टनरशिप फर्म में एंट्री कर रहा है और वो बाकी पार्टनर्स के साथ अग्रीमेंट करता है कि वो उसकी प्रीवियस एक्टिविटीज़ के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होगा, तो then in that case वो पार्टनर्स की प्रीवियस एक्टिविटीज़ के लिए भी रिस्पॉन्सिबल हो जाएगा जो ओल्ड डेट होती है, ठीक है। तो इस तरह का अग्रीमेंट हो सकता है, द आंसर इज यस, हो सकता है। सेक्शन नंबर 23 में effect on admission of a partner by acceptance लिखा है, ठीक है। तो अगर अमन खुद से इसको एक्सेप्ट करता है, ठीक है, तब ठीक है। जैसे ये को यहां पर क्या लिखा है, on admission as a new partner Amar agreed. अब कुछ लोगों ने जिन्होंने पेपर सॉल्व वोल्व करके नोटिस वोटिस भेजी है, मैं देख रहा था यहाँ पर, उन्होंने सीधा लिख दिया नहीं लायबल होगा। अरे एक सेक्शन नंबर 23 है, उसको इज्जत तो दो। अमन खुद अग्री कर रहा है to be liable for the existing debts referred to as old debts of the firm by an agreement signed between all partners. वो खुद अग्री कर रहा है as per section number 23 effect of admission, तो लायबल होगा ही वो, क्योंकि उसने खुद अग्री किया। नेक्स्ट फिर आया सर सेक्शन नंबर 37, बढ़िया क्वेश्चन है ये, ठीक है, बट वही है भाई, इतना बड़ा क्वेश्चन आप दे रहे हो 2 नंबर के लिए, बच्चे की देख के फट जाएगी।
क्या है सर क्वेश्चन? एक आदमी है सुमन, पार्टनर है, ठीक है, फर्म की प्रॉपर्टी टोटल 200 लाख की है, इसका 10% का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है। अब ये पार्टनरशिप फर्म से एग्जिट मारा, रिटायर किया सेक्शन 32 के अंदर, तो कायदे से इसको क्या मिलना चाहिए? उसका जितना हिस्सा है वो उसको मिल जाना चाहिए। वो पार्टनरशिप फर्म ने अभी तक दिया नहीं है। उसके बाद वाले साल में पार्टनरशिप को 10 लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ है, ये बोलता है मेरे को 3 लाख रुपए दो। क्या इसका 3 लाख रुपए मांगना सही है? बिल्कुल नहीं, गलत है। देखो, जब एक आदमी रिटायर होता है और पार्टनरशिप फर्म उसको लमसम नहीं दे पाता तो सेक्शन नंबर 37 का जन्म होता है, जिसके तहत या तो वो उसको 6% इंटरेस्ट में पूरा लोन का अमाउंट मान ले, या फिर भैया इंस्टॉलमेंट पेमेंट में उसको उसका शेयर ऑफ प्रॉफिट फ्यूचर में भी मिलता रहे। अब यहां पर ऐसा लग रहा है कि प्रॉफिट क्लेम किया गया है, तो उस केस में भी इसका तो 10% का शेयर है ना, तो 10 लाख का 10% ही ले पाएगा, मैक्सिमम 1 लाख। ये 3 लाख मांगने का तो कोई हक ही नहीं बनता, कोई लॉजिक ही नहीं है। That is the answer, section number 37। आओ सर, ये डॉक्ट्रिन बोला था, बोला था 3 में से एक डॉक्ट्रिन आएगा, अल्ट्रा वायरस आ गया, ठीक है। अब है क्या यहाँ पर, बढ़िया क्वेश्चन है ये। एक चीज पहले बताता हूँ, समझो बात को। अल्ट्रा वायरस के डॉक्ट्रिन में अगर कोई पैसा एक्सपेंड हो गया है कंपनी द्वारा जो ट्रेसेबल ही नहीं है, तो वो रिकवरेबल नहीं होता, क्योंकि ट्रांजैक्शन वॉइड है। जहां पर ट्रेसेबल होता है वहां पर इंजंक्शन लगा देते हैं, और अगर कंपनी ने किसी को, किसी क्रेडिटर को अपने पास से पेमेंट कर दिया है, जो पैसा अल्ट्रा वायरस में उठाया उससे क्रेडिटर को पेमेंट कर दिया, तो फिर वो क्रेडिटर की लाइबिलिटी, अब मतलब जिस आदमी से अल्ट्रा वायरस में लिया था वो उसकी जगह आके खड़ा हो जाता है क्रेडिटर। तो यहाँ पर कहानी क्या है, एक कंपनी है जेवी लिमिटेड, उसने भैया 5 करोड़ रुपए का लोन लिया है स्टार बैंक लिमिटेड से अपनी work and capital requirement meet करने के लिए, 5 करोड़, लेकिन मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में रिस्ट्रिक्शन 1 करोड़ का था। अब पता है सबसे बुरी बात क्या है, क्वेश्चन ना गलत तरीके से फॉर्म किया गया। क्वेश्चन जबरदस्ती बच्चा को बोल रहा है अल्ट्रा वायरस लिखो, अल्ट्रा वायरस लिखो, अल्ट्रा वायरस लिखो। एक्चुअली में अल्ट्रा वायरस का क्वेश्चन है नहीं, it is a question of constructive notice, ठीक है। बट क्वेश्चन में बच्चे का ना दिमाग बंद कर दिया गया है कि नहीं तुम अल्ट्रा वायरस ही लिखो, तो, तो फिर तुम अल्ट्रा वायरस ही लिखो, क्योंकि जब आप देखोगे उसमें साफ साफ क्या लिखा हुआ है सेकंड लाइन में, that the memorandum of association was restricted to 1 crore. मतलब मेमोरेंडम में लिखा था तो, तो कंपनी को पढ़ना चाहिए, तो बैंक को पढ़ना चाहिए था ना ये बात, ये कंपनी 1 करोड़ का ही लोन ले सकती है, 5 करोड़ का क्यों दिया? 1 रुपया नहीं मिलना चाहिए था बैंक को अगर डॉक्ट्रिन ऑफ कंस्ट्रक्टिव नोटिस लगता, लेकिन इन्होंने अल्ट्रा वायरस लगा के बैंक को बचा लिया।
ठीक है, अब अगर कोई बच्चा, मैं सही बता रहा हूँ, कोई बच्चा अगर इसमें कंस्ट्रक्टिव नोटिस लिख के आया ना, तो देखो भैया एक तो बच्चा बेवकूफ़ है। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन खुद ही बोल रहा था कि अल्ट्रावेरस लिखो, तो मैंने हमेशा बोला क्वेश्चन से लड़ाई करके कोई फायदा नहीं है, तुम कभी नहीं जीतोगे, क्योंकि जो क्वेश्चन बोल रहा है क्वेश्चन वही सुनेगा, तो जीत तो तुम सकते नहीं। क्या लॉजिकली तुम करेक्ट होते? हाँ सर, लॉजिकली तो तुम एकदम करेक्ट होते, बट क्वेश्चन से तुम जीत नहीं सकते, तो बेफालतू की लड़ाई करके कोई मतलब नहीं था। जो लिखा था चुपचाप से लिख देना चाहिए था, बट ठीक है चलो आओ। तो यहाँ क्या हुआ सर, 5 करोड़ का लोन दे, दे दिया, 1 करोड़ का लिमिट था। अब बैंक ने 2 इंस्टॉलमेंट में लोन दिया, एक इंस्टॉलमेंट 1 करोड़ और दूसरा instalment 4 crore. On the due date of repayment company refuse कर रही है कि मैं भैया 5 करोड़ रुपए पेमेंट नहीं दूंगी क्योंकि ये अल्ट्रा वेरस है, मेमोरेंडम में एक का ही पावर है। The company's books of account show that the company has utilized the loan 3 crore for payment of lawful debt. अब कंपनी ने इसमें से क्या किया है, 3 करोड़ रुपया उठा के कंपनी ने क्रेडिटर को पेमेंट कर दिया, ठीक है, और बाकी का 2 करोड़ ट्रेस नहीं हो पा रहा। ट्रांजैक्शन अल्ट्रा वेरस है, ट्रांजैक्शन वॉइड है। 3 करोड़ रुपए के लिए ये जो जेवी, जो ये जो स्टार बैंक है, ये स्टार बैंक है, ये कंपनी का न्यू क्रेडिटर बन जाएगा, क्योंकि कंपनी ने इसके पैसे से ओल्ड क्रेडिटर को पेमेंट कर दिया है और कंपनी को इसको 3 CR देना होगा। जो 2 करोड़ है वो गया, since it is untraceable it can't be recovered, वो बैंक का नुकसान। इसीलिए बेटा पढ़ लिया आर्टिकल में घुसने से पहले। अच्छा, this is a good question, it is not a new question, it is a good question. ठीक है, एक्चुअली क्या है, इस तरह के क्वेश्चन हम लोग इंटर के लेवल पर एक्सपेक्ट करते हैं, फाउंडेशन के लेवल पर नहीं। बहुत मजा आया है क्वेश्चन देख के। इस क्वेश्चन को देख के एक चीज समझ में आ गई और आईसीआई ने समझा भी दी कि फाउंडेशन के लॉ का भी लेवल इंटर के लॉ के लेवल के बराबर है। ठीक है, ये मत समझो कि फाउंडेशन में तुम भैया 10 दिन लास्ट में पढ़ के पास हो जाओगे, ये सब घटिया हरकत मत सोचो। अब उन्होंने गेम बदल दिया है, ठीक है, यही वो समझाना चाहते हैं। हाँ, तुम रिवाइज करो लास्ट के दिनों में, ठीक है, लास्ट के दिनों में क्वेश्चन करो, लेकिन पढ़ा तुम्हारा पहले से होना चाहिए। ये क्वेश्चन देख के समझ में आया। क्या है सर क्वेश्चन, बताइए, इतनी क्यों तारीफ कर रहे हैं, बताते हैं आपको। After incorporation of Goodwill Private Limited on fifteenth May 24, the share certificate was issued. Share certificate क्या होता है? ये भैया जिस पे शेयर सर्टिफिकेट पे जिस, जिसका नाम होता है वो कंपनी का ओनर होता है। अब कंपनी ने जो शेयर सर्टिफिकेट दिया उस पर ठप्पा नहीं लगा था, कॉमन सील नहीं लगा था, ठीक है। दो डायरेक्टर थे, अमित एंड सुमित, उन्होंने उसको साइन करके दे दिया था, ठीक है। अब सुमति एक डायरेक्टर थी, उसने इस पर क्वेश्चन उठाया कि कैसे दो डायरेक्टर साइन कर दिए, स्टैम्प तो लगा नहीं, ठीक है। तो अब कंपनीज एक्ट पूछ रहा है कि क्या ये करेक्ट है कि दो डायरेक्टर ने इसको साइन कर दिया in place of common seal. तो let me tell you, as per section number 9 of the Companies Act 2015, sorry Companies Act 2013 amended by the Companies Act 2015। अब आप बिना कॉमन सील, बिना स्टैम्प के भी कंपनी इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। उस केस में स्टैम्प की जगह आपको क्या इस्तेमाल करना पड़ेगा, अगर दो डायरेक्टर एक डॉक्यूमेंट को साइन कर दें या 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 इफ दो डायरेक्टर एक डॉक्यूमेंट को साइन कर दें या एक डायरेक्टर एंड एक कंपनी सेक्रेटरी, प्रोवाइडेड आपके पास कंपनी सेक्रेटरी हो, उस डॉक्यूमेंट को साइन कर दें, तो हम लोग मान लेते हैं कि कॉमन सील है। तो इस केस में दो डायरेक्टर ने कंपनी वो शेयर सर्टिफिकेट को साइन किया था, तो ये वैलिड है। अब इसके नेक्स्ट पार्ट में ये पूछता है would your answer be different if the company had a company secretary. अब यहाँ पर कुछ बच्चे पता है क्या लिख दिए हैं, या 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 आंसर is different then तो कंपनी सेक्रेटरी का सिग्नेचर मैंडेटरी है। नहीं, वहां और लिखा है। So our answer won't be different because either two directors can sign और one director and one company secretary can sign. ये एक अच्छा थ्योरी क्वेश्चन है, इजी है, बढ़िया है। ऑर्डिनरी डैमेज डिफाइन करो, स्पेशल डैमेज डिफाइन करो, लिक्विडेटेड डैमेजेस डिफाइन करो। Liquidated damages are prefix damage, special damages are only recoverable when known to the other party. Ordinary damages में लिखना है it is to occur through ordinary significance, the person should have incurred a loss and it should be in the normal course of business. ये चार, ये तीन चीजें। सबसे खराब क्या लगा पता है? सबसे खराब पता है क्या लगा? बहुत दिल को चोटिल क्या हुआ, क्योंकि ये गलत है। इसलिए आप ओल्ड कोर्स का पेपर निकाल के देखना, ठीक है, बोलोगे तो कमेंट में लिखना कि सर दिखा दो आप ही, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में दिखा दूंगा। ये सेम क्वेश्चन प्रीवियस अटेम्प्ट में सात नंबर का आया, एक अटेम्प्ट में, हाँ सात नंबर का, जिसको उन्होंने यहाँ पर सेम को तीन नंबर का दिया। सो पेपर तो बहुत सोच समझ के लेंदी बनाया गया, ठीक है। तो किसी ने अगर इस पेपर में हंड्रेड मार्क्स कंप्लीट कर दिए हैं ना, तो भाई सलाम है तुम, ठीक है। Natural love and affection, party should be in close relation, the contract should be in writing, should be made on natural love, ठीक है, and should be registered under law, तभी वो चीज वैलिड होती है। Next, promise to pay time barred debt. Sir time barred debt payment करने के लिए आप तभी रिस्पॉन्सिबल होते हो, ध्यान से सुनिएगा, promise to pay time barred debt. Time barred का मतलब क्या है? मतलब it is barred by time. उस केस में रिकवरी तभी पॉसिबल है जब सामने वाला एक प्रॉमिसरी नोट इन राइटिंग दे दे आपको प्रॉमिस करते हुए फॉर पेमेंट, ठीक है। ये एक बढ़िया क्वेश्चन था, ठीक है। फाइंडर ऑफ लॉस गुड्स से क्वेश्चन है, ठीक है, फाइंडर ऑफ लॉस गुड्स से क्वेश्चन है। और हम लोग को पता है सर फाइंडर एक ऐसा टॉपिक है, ठीक है, फाइंडर एक ऐसा टॉपिक है जिसके ऊपर इतने सारे सेक्शन है, जिसका मेंशन सोगा में भी है, ठीक है, जिसका मेंशन आईसीए के क्वाजी में भी है, जिसका मेंशन आईसीए के बिलमेंट में भी है, तीनों में, ठीक है। और भाई गजब का है ये टॉपिक, गजब मतलब गजब, ठीक है। तो यहां पर हुआ क्या है, राघव को एक रिस्ट वॉच मिली है जिसका अप्रॉक्सीमेट दाम एक लाख रुपए है। उसने घड़ी उठाई है, उसने न्यूज़पेपर में एडवर्टीजमेंट दिया है, ठीक है, कि भैया जिसकी भी ये घड़ी है वो आके ले लो और प्रॉपर प्रूफ दिखाना। ये प्रॉपर प्रूफ वाली बात ना आईसीएआई ने ऐसा ही लिखी है, इसका कोई इम्पैक्ट नहीं है, लेकिन लिखा बड़ा सही है, सोचने के पे मजबूर कर रहा है आदमी को कि हो सकता है कुछ हो। After waiting for a certain period of time when the true owner did not, जैसे ये भी क्वेश्चन चार नंबर का, अबे छह नंबर का होना चाहिए भाई ये इतना। एक तो देखो सर, आप चार सवाल पूछ रहे हो, हैं, इतना बड़ा क्वेश्चन है, इसको पढ़ने में तो बच्चे का दो मिनट चला गया। अब आप उससे एक्सपेक्ट कर रहे हो पांच मिनट में वो आंसर बना देगा। बस एक प्रॉब्लम है हमको इस पेपर में, ये पेपर भैया नंबर कम है, मेहनत ज्यादा है, बस ये है। After waiting for a certain period of time when the true owner did not turn up, he gifted the rich watch to Mahesh. उसने महेश को दे दिया। A few days later, Madhav, the true owner of the watch, somehow noticed his watch on Mahesh's wrist. अब उसने क्या किया, उसने बहुत कोशिश किया कि ट्रू ओनर मिले, ट्रू ओनर नहीं मिला तो उसने वो घड़ी अपने लड़के को दे दी। उसके लड़के का नाम था महेश, ठीक है। कुछ दिन बाद महेश मिल गया। महेश ने रास्ते में उसके लड़के को चलते हुए देखा होगा, ठीक है, उसको चलते हुए देखा होगा, और चलते हुए देखते देखते उसने भैया बोला कि भैया ये घड़ी तो मेरी है। तो वो महेश के पास पहुंचा, ठीक है, कि भैया घड़ी मेरे को दे दो, लेकिन महेश ने रिफ्यूज कर दिया। अब उसी दोपहर, उसी शाम को राघव ने महेश को कॉल, माधव को कॉल किया, महेश के पापा को, सॉरी मतलब राघव जिस जो फाइंडर था उसने माधव को कॉल किया, जो ट्रू ओनर था, मतलब जो एक्चुअल में ओनर है, और उसको बोला कि देखो यार मैंने ना बीस हजार रुपये खर्चा किए। कितने? बीस। घड़ी है एक लाख की, मैंने खर्चा किया बीस, मतलब सिर्फ ट्वेंटी परसेंट। आपको रीसेल करने की पावर कब मिलती है? जब आप मार्केट वैल्यू का टू थर्ड खर्चा कर चुके होते हो। याद आया? तो मतलब अगर आपने सिक्सटी सिक्स थाउजेंड के आसपास खर्चा किया होता तो आपके पास रीसेल की पावर होती, ठीक है। बट इसने क्योंकि रीसेल किया है विदाउट सिक्सटी सिक्स खर्चा किए हुए, तो ये जो राघव जो, जो राघव ने अपने लड़के महेश को घड़ी दी है, अप्रोप्रिएट की है, सेल की है, ये लॉफुल नहीं है। So if he fails to reimburse the lawful expenses incurred on finding out the true owner, he will sue him for recovery thereof or retain the possession of the watch till recovery. उसको वो फोन पे बोलता है, देख भाई मैंने बीस हजार रुपये खर्चा किया तेरी घड़ी खोजने में, ठीक है, अब या तो तू बीस हजार रुपये दे के घड़ी ले जा, और नहीं देगा तो तब तक मैं घड़ी अपने पास रखूंगा।
और फिर बोल भी दिया देख मैं हो सकता है मैं घड़ी बेच भी दूं फॉर रिकवरी, लेकिन ये वो कर नहीं सकता लॉफुली। ठीक है, बोले कुछ भी, बट अगर ये उसने किया तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि टू थर्ड होना चाहिए। अब लॉफुल पर आते हैं, क्या gifting the wrist watch to his son valid है? नहीं सर, वैलिड नहीं है, क्योंकि अगर आप क्वासी कॉन्ट्रैक्ट में जाके देखोगे सेक्शन नंबर 71 जाके देखोगे तो उसमें क्लियर कट लिखता है कि जो फाइंडर ऑफ लॉस्ट गुड्स होता है he should not appropriate the goods. Appropriate मतलब उसको ये सेल नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट, वो वार्निंग देगा माधव को to sue for recovery of lawful expenses incurred in finding the true owner. अब ये जो वार्निंग दी गई लॉफुल एक्सपेंसेस रिकर करने की, ये वैलिड है? हाँ सर, ये वैलिड है, मतलब ये तो 20,000 की उसकी रिकवरी बनती है। Next, retaining the possession of the watch till recovery, ये भी लॉफुल है, क्योंकि एक्ट में लिखा हुआ है कि जब आप फाइंडर ऑफ लॉस्ट गुड्स हो और आपने खर्चा किया है सामने वाले को, ट्रू ओनर को फाइंड करने के लिए, और अगर ट्रू ओनर आप नहीं फाइंड कर पा रहे हो तो भैया आपको, मतलब आपने फाइंड करने पे खर्चा किया तो जब ट्रू ओनर मिले तो उसको आपको कंपेंसेट करना चाहिए, it is mandatory. Next, selling of wrist watch for recovery of expenses कर सकता है? The answer is no. ठीक है, वो सिर्फ तब कर सकता है, मैंने येस क्यों लिखा उसके पीछे रीजन है, मैं बता रहा हूं। येस, आप रिकवरी के लिए कर सकते हो जब टू थर्ड वैल्यू स्पेंड किया। प्लीज यहां से स्क्रीनशॉट लेके मेरे को मत भेजने लगना कदो, सुन लो पहले मैं लिख रहा हूं येस, सेल किया जा सकता है अगर टू थर्ड वैल्यू स्पेंड की जाए, लेकिन इस केस में, in this case no, since only 20,000 is spent, which is 20%, that is 1/5, not 2/3. तो यहां पर शुरू मत हो जाना हमको स्क्रीनशॉट लेके भेजने के लिए, सबर रखना, कसम है तुमको, पहले सबर रखना, देखना पूरा कि बस स्क्रीनशॉट, सर यस कैसे बोला, सर यस कैसे बोला, शुरू मत कर देना, ठीक है। आइए मंकी लोग, Woolen Garments Limited enter into a contract with a group of women in July 2023 to supply various woolen clothes for men, women, kids like sweater, monkey cap, muffler, woolen coats, hand gloves before the commencement of the winter season. Sir, गरम कपड़ा मतलब ठंड में पहनते हो ना, गर्मी में तो नहीं पहनोगे। तो यहाँ पर ये चीज़ समझ में आ रही है that time is an essential component, कि जब कपड़े प्रॉमिस किए गए हैं उस टाइम पर ही देना चाहिए। इस टाइप का क्वेश्चन ना, इसलिए मैं देखो RTP, MTP, mock test paper क्यों करवाता हूं मैं, ठीक है, क्यों ब्रह्मास्त्र बनाई है, क्योंकि ब्रह्मास्त्र में इस तरह के सारे क्वेश्चन हैं। ब्रह्मास्त्र का क्वेश्चन है ये शेरी इंटीरियर्स वाला क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन है, section 55 time is essential component, same आया है पेपर, एमटीपी में भी था, ठीक है।
The agreement expressively provides that the woolen clothes shall be supplied by the end of October 2023 before the winter season. ये लिखा है। However, due to prolonged strike, बहुत लंबी स्ट्राइक चली, तो वो लोग मार्च के पहले सप्लाई कर ही नहीं पाए, विंटर सीजन खत्म हो गया। अब क्या होगा sir? Whether company can reject? Yes sir, voidable है, बिल्कुल रिजेक्ट कर सकती है। Whether company can accept the total supply? हाँ सर, एक्सेप्ट भी कर सकती है कंपनी, वैसे कि क्यों करेगी पता नहीं, बट चाहे तो कर सकती है। वॉइडेबल है ना तुम्हारे ऑप्शन पे, if you want to treat it as valid you can continue as valid. अब कुछ डायरेक्ट क्वेश्चंस पर आते हैं। ये तो डे बिफोर एग्जाम क्यों बोल रहा हूं ना मैं, पता है मैंने रात में गेस्ट पेपर सॉल्व करते समय क्वेश्चन बोला कि मान लो तुमको हर बार लास्ट लास्ट अटेम्प्ट में, लास्ट तीन एमटीपी में आईसीएआई ने हमेशा यही लिखा है, ठीक है, कि बताओ सेक्शन 138 कहां पर लगता है। मैंने बोला इस बार ऐसा हो सकता है कि वो केस ना दे डिसऑनर पर और ये क्वेश्चन डाल दे पेपर में कि ये बताओ केस कहां नहीं हो सकता है, ये बता दो, ये बता दो कि केस कहां नहीं हो सकता है, ठीक है, ये बता दो where it can't be provided, ठीक है, कहां नहीं हो सकता है, मतलब रीजन क्या है, कहां नहीं हो सकता है। तो जब वो नॉट कॉन्स्टिट्यूटिंग एन ऑफेंस आएगा, ठीक है, किस केस में आएगा? मैंने ऐसे ही बोला कि बताओ कहां नहीं हो सकता। देखो अगले दिन पेपर में क्वेश्चन बोल रहा है बताओ सेक्शन 138 कहां नहीं लगेगा। कहां नहीं लगेगा सर? जहां पर आपका जो चेक है वो किसी अनलॉफुल डेट के लिए है या चैरिटी के लिए है, तो उस पर सेक्शन 138 नहीं लगेगा। दूसरा, अगर आप as a payee under the cheque fail कर जाते हो ड्रॉअर को इन्फॉर्म करने में 30 डेज के अंदर की डिसऑनर हुआ है, तब नहीं लगेगा। तीसरा, तभी भी नहीं लगेगा जब चेक डिसऑनर हुआ है other than reason of stop payment और इनसफिशिएंसी ऑफ फंड। फोर्थ, तभी भी नहीं लगेगा अगर जो ड्रॉअर है आपका, मतलब जो चेक जिसने बनाया है ड्रॉअर, वो अगर ये बात बोल दे, ठीक है, वो अगर आपको जब से आपने उसको नोटिस दिया है, अगर वो विद इन 15 डेज आपको पेमेंट कर दे तो भी सेक्शन 138 नहीं लगेगा। ये चार पॉइंटर्स थे, ठीक है। आइए सर, सर ये भी बोला था क्लास में, और पता है ऐसे ही बोला था कि बच्चा पूछता भी था, ठीक है, मैं दोनों बोल रहा हूँ, बच्चा पूछता भी था सर अगर मान लो चेक का इन चेक का लिखने के लिए आ गया डिफरेंस बिटवीन, कि बताओ चेक और बिल में क्या अलग है, तो सर चेक बुक में तो लिखा है कि चेक और बिल में सब सेम होता है, खाली तीन चीज़ें अलग होती हैं। मैंने बोला था हाँ ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, तो सिर्फ तीन चीज़ें लिखना। देखो वही तीन चीज़ों का तो क्वेश्चन है। क्या बोला? चेक ठीक है, cheque and bills are not cheque, all cheques are not bills. फिर बोला एडिशनल फीचर बताओ चेक के, तीन एडिशनल फीचर हैं। चेक में कोई एक्सेप्टेंस की जरूरत नहीं होती, चेक एक बैंकर पर ड्रॉ होता है, एक आदमी पर नहीं, और चेक पेबल ऑन डिमांड होता है, ठीक है, बिल पेबल ऑन डिमांड नहीं होता, वो ऑर्डर होता है, ठीक है। These are the three difference. किया है आपने, हमारे साथ ही किया, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट पूछा एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट क्या। आप सुनो सर, देखो कितनी बुरी बात है, तीन नंबर का एक क्वेश्चन नहीं है, तीन नंबर के दो क्वेश्चन है। तुम एम्बिगुअस भी बताओ ये भी बताओ, इसलिए मैं बोल रहा हूं बहुत ज्यादा लेंदी था पेपर। फिर आया एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट, एक भी सात नंबर का क्वेश्चन नहीं है, और जून में सात नंबर भरे पड़े थे पेपर, बच्चा का आईसीआई से भरोसा उठ गया, ठीक है। एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट मतलब वो इंस्ट्रूमेंट है which can be treated as a bill of exchange और it can also be treated as a promissory note. अब ये जो डिफरेंस बिटवीन थे ना, जैसे देखो दो क्वेश्चन है, एक इनलैंड फॉरेन बिल है, ठीक है, अभी आएगा आगे, एक है एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट वाला। उसके अलावा जो केस स्टडीज मैंने थर्टी डे चैलेंज में दी हैं वो सब भी हैं। अब ये सारी चीज़ें मैं कहाँ पर प्रोवाइड करता हूँ, मेरे इंस्टाग्राम पर, C A underscore Shan underscore Gupta. अगर आप ये इंस्टाग्राम खोल के देखोगे ना तो इसमें एक पूरी की पूरी सीरीज की हुई है मैंने, जिसमें आपको एक बार दिखाता हूँ, ठीक है, पूरी की पूरी सीरीज की हुई है जिस सीरीज से ये क्वेश्चन आए। तो बोलते हैं ना, अगर आप अपने टीचर को, जो बच्चा एकदम डेडिकेटेडली फॉलो करता है, ठीक है, सी ए शान गुप्ता इंस्टा, अब जो बच्चा डेडिकेटेडली फॉलो करता है उसको तो ये चीज मिल ही जाएगी। अब बच्चा बोलेगा नहीं सर हम तो इंस्टाग्राम पे है ही नहीं। अरे कोई बात नहीं, तुम नहीं भी हो, देखो हम देखो अभी तो हम कुछ चेंज नहीं कर सकते ना जाके कि हम कुछ बदल दें। रील्स के कॉलम पे क्लिक किया, देखो सर हम नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं, तुम देख लो, सक्सेशन, असाइनमेंट, चैम्पर्टी, इनकोहेट इंस्ट्रूमेंट और एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट, है ना, है कि नहीं? यहां पर दिया हुआ है इनलैंड बिल, फॉरेन बिल, यहां दिया हुआ है, और इसके पीछे पूरा थर्टी डे चैलेंज है। अब इस थर्टी डे चैलेंज के बहुत सारे क्वेश्चन कॉमन आए हैं इसमें, जो सब इस वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में है। तो देखो सर, हर चीज गलत नहीं होती, चीज का इस्तेमाल उसको सही या गलत बनाता है, ठीक है। Next, explain the types of law in the Indian legal system. Sir Indian legal system में तीन तरह के लॉ होते हैं, सबको डिफाइन, चार तरह के होते हैं, सबको डिफाइन करना है। Criminal law, IPC, civil law, CrPC, principles of natural justice और कॉमन लॉ, चारों को डिफाइन करना है। ये एक लौता ऐसा क्वेश्चन है पता है, जिसमें लिखना भी है सफिशिएंट और नंबर भी सफिशिएंट दिए गए, वरना तब से तो अन्याय ही चल रहा था, ठीक है।
बोलो, सिर्फ डिस्कस डिस्कस करने में एक घंटा लग गया, तो जो बच्चा लिखने बैठेगा तो फट के चार हो जाएगी। ये गुड क्वेश्चन है, तीसरा गुड क्वेश्चन है पेपर में, क्योंकि ये सब क्या है पता है, ये है टीचर की इमेजिनेशन। हम ये लिख के बता सकते हैं, इस बात पे हम पैसा लगा सकते हैं कि ये सारे क्वेश्चन ना एक टीचर की इमेजिनेशन में बने हैं, जो वो क्लास में पढ़ाता है उससे हम ही लोग ये सब इमेजिन करते हैं। देखो क्या बोल रहा है, अशोक ने सामान मंगेश को बेचा, सेल और रिटर्न। प्रीवियस अटेम्प्ट तक यहीं तक क्वेश्चन आता था और बस यहीं तक आता था, और इसी में पूछ लेते थे कि what if sale for cash only हुआ है, इतना ही पूछते थे। इस अटेम्प्ट की इमेजिनेशन देखो, अशोक ने मंगेश को बेचा सेल और रिटर्न में, मतलब या तो तुम एक्सेप्ट करो या तुम किसी दूसरे को बेच भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ownership can be transferred, no problem. तो मंगेश ने उठा के राहुल को बेच दिया, मतलब ओनरशिप ट्रांसफर हो गई अशोक के हिसाब से, मंगेश के लिए गुड्स हो गए क्योंकि मंगेश ने दूसरे को बेच दिया, अब अशोक को पैसा मिलना चाहिए। मंगेश ने जब राहुल को बेचा तो मंगेश ने राहुल को बेचा सेल फॉर कैश ओनली और रिटर्न, मतलब राहुल को बोला पहले तू मेरे को पैसा देगा तभी दूसरे को बेचेगा, तो यहां पर ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हुई है। राहुल क्या किया, ये सामान उठा के विशाल को दे दिया, विशाल से सामान खो गया, सामान के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होगा? ठीक है, मतलब पूछ रहा है अशोक को पैसा कौन देगा। अरे भाई अशोक राहुल और विशाल को जानता ही नहीं है। अशोक ने मंगेश को सामान दिया, अशोक के लिए ओनरशिप ट्रांसफर मंगेश को हो गई अंडर सेक्शन नंबर 26। ठीक है, तो अशोक पैसा किससे लेगा? मंगेश से। मंगेश राहुल और विशाल से कुछ ले नहीं सकता क्योंकि ओनरशिप ट्रांसफर हुई नहीं है, राहुल को भी नहीं हुई है, विशाल को भी नहीं हुई है। वो कंपेंसेशन कंपेंसेशन लेगा वो बात की बात है, लेकिन हमको क्वेश्चन क्या पूछा गया, बच्चा इमोशनल हो जाता है, सबके लिए लिखने लगता है। तुमको लास्ट लाइन में क्वेश्चन किसके बारे में पूछा, कौन लायबल होगा अशोक को प्राइस पेमेंट करने के लिए? मंगेशुआ लायबल होगा, क्योंकि अशोक ने ओनरशिप मंगेश को ट्रांसफर की, राहुल और विशाल को तो वो जानता भी नहीं। अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है, आओ सर। अब Ansari of Jaipur sold 100 smart TV set with 50,000 rupees per set to Baburam of Delhi. He delivered the TV set to Chetan, a transport carrier, for transmission to Baburam. Baburam father sold these 100 TV set to Shyamlal, 60,000 per TV set. On reaching the goods at the destination, Baburam demanded the delivery, but Chetan wrongfully refused to deliver the goods. कौन रिफ्यूज कर रहा है? सेलर रिफ्यूज कर रहा है to Baburam. This, that is why he failed to deliver the TV set to Shyamlal and suffered a loss. तुमने हमको नहीं दिया इसलिए हम दूसरे को नहीं दे पाए।
55, 56, 57, section number 57, ठीक है, damages for non delivery of goods. Ansari came to know about it. He directed Chetan to stop the delivery to Baburam and redeliver the goods back to Jaipur. Whether Ansari has the right to stop the transit, goods in transit? No. Whether Baburam can claim the loss suffered due to non-delivery from Ansari? Yes sir, बिल्कुल क्लेम कर सकते। ठीक है, एक्सेप्टेंस फॉर नॉन डिलीवरी आ जाएगा ना 57 में। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन देखो रिपीट हो गया, एकमात्र 7 नंबर का क्वेश्चन जो 7 नंबर डिजर्व भी करता है, लेकिन इसमें भी देखो आईसीआई ने क्या खिलवाड़ किया है। तुमने, इन्होंने बच्चों के ना, बच्चों के हाथ में से हड्डियां निकालने वाला काम किया है। देखो क्या किया है, क्या लिखा है, state the circumstances in which court may dissolve. पहले पता है क्या किया था, जब ऐसे ही क्वेश्चन पहले आया था लिखा था एनी 4 एनी 3, अब स्टेट द सर्कमस्टेंसेस लिखा, उसमें 7 पॉइंट है, बच्चा को सातों पॉइंट लिखना पड़ेगा। अरे वो चाह के भी थ्योरी क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाएगा। बात ऐसी है, थ्योरी बहुत बड़ी है, ठीक है, डर से नहीं करेगा क्योंकि नंबर कम है, और केस करने जाएगा तो वो लिखते लिखते बड़ा हो जा रहा है। आपने तो बच्चों को दोनों तरफ से मार दिया यार। पेपर पैटर्न पर थोड़ा ध्यान दीजिए, पेपर से कोई तकलीफ नहीं है हमको, पेपर बहुत बढ़िया है, पैटर्न पे ध्यान दीजिए। बेलर का तो मैंने पहले भी बोला था, राइट्स वगैरह बेलर के पढ़ के जाने के लिए। बेलर के राइट क्या है against the wrong doer third party. Bailor can also sue the third party whoever tries to harm the goods which are bailed by the bailor to the bailee. Pawnee की ड्यूटी क्या है? पॉनी की ड्यूटी है गुड्स का टेक केयर करना, ठीक है। अगर पैसा ना मिले तो गुड्स को रीसेल कर देना, रीसेल करके अगर एक्सेस मिले तो सामने वाले को दे देना, अगर कम मिले तो उससे रिकवर कर लेना। That are the duties of the pawnee. ये अच्छा क्वेश्चन है, इजी था क्वेश्चन, सब इजी है। प्रॉब्लम क्या है ना, बस छोटी सी प्रॉब्लम ये है कि लेंथ बहुत ज्यादा बड़ी है, ठीक है। जैसे ये वाला क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन हम लोग ने क्लास में, मेरे ब्रह्मास्त्र में भी है ये, ठीक है, ब्रह्मास्त्र में भी है कि मान लो बिल, अब हमको पता है बिल के नेगोशिएशन के लिए क्या चाहिए अगर ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट है, कि इंडोर्समेंट प्लस डिलीवरी, मतलब साइन भी करना है और डिलीवर भी मेरे को ही करना है। तो यहां पर क्या हुआ, एक आदमी साइन किया, फिर डिलीवर करने से पहले मर गया, और फिर उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव जो उसका लड़का है अंकित, उसने वो बिल दूसरे को दे दिया। तो क्या ये वैलिड नेगोशिएशन होगा? The answer is no, negotiation is not complete, क्योंकि डिलीवरी और इंडोर्समेंट दोनों ही बाय द इंडोर्सर करना पड़ेगा, तभी वो इंडोर्समेंट कंप्लीट होती है। बीच में कोई थर्ड पार्टी एजेंट उजेंट आ जाए तो उससे काम नहीं होता, ठीक है। Next, inland bill foreign bill, ठीक है। देखो सर, पहले कुछ बातें समझना, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा वियर्ड है, हाँ, क्वेश्चन थोड़ा वियर्ड है, क्योंकि अगर आप नॉर्मली बिल कौन बनाता है, बिल कौन बनाता है, जिसको पैसा लेना होता है, बट यहाँ पे थोड़ा उल्टा हो रहा है, यहाँ पर वो आदमी बिल बना रहा है जिसको पैसा देना है, तो थोड़ा वियर्ड है ये, बट कोई बात नहीं, कुछ किया नहीं जा सकता। एक कंपनी है रिलायबल लिमिटेड, अब उसने क्या किया, एक मशीनरी इंपोर्ट की है from Alex manufacturing limited in USA. तो द इंडियन कंपनी ने बिल बनाया है मनीष के ऊपर, जो कि एक इंडियन रेसिडेंट है, मतलब बिल भी ड्रॉ इंडिया में हुआ है, जिस आदमी पर ड्रॉ हुआ है वो भी इंडियन रेसिडेंट है, लेकिन पेएबल आउटसाइड इंडिया है। तो क्या ये इंडियन बिल होगा? हाँ सर। इंडियन बिल बनने के लिए क्या चाहिए sir? Should be drawn in India, ये कंडीशन तो मैंडेटरी है। बाकी इन दोनों कंडीशन में से एक होना चाहिए। कौन सा? या तो वो रेसिडेंट इंडिया का होना चाहिए, ठीक है, या वो रेसिडेंट इंडिया का होना चाहिए, ठीक है, या वो पेएबल इन इंडिया होना चाहिए। अब तो ये पेएबल तो इंडिया है नहीं, क्योंकि पेएबल लॉस एंजलिस में, लेकिन it is drew a bill of exchange on Manish, तो आदमी तो रेसिडेंट ऑफ इंडिया है ना, तो ड्रॉन इन इंडिया हो गया। अब ड्रॉन इन इंडिया मैं कैसे अज्यूम कर रहा हूं? देखो सर, मैं इसलिए अज्यूम कर रहा हूं, उसके पीछे एक रीजन है। उसमें लिखा है रिलायबल एक ग्लोबल लीडर है for payment of the sale price of a machine imported from Alex, the Indian company drew a bill. तो इंडियन कंपनी तो इंडिया में ही है, तो इंडिया में ही ड्रॉ किया होगा ना, कंपनी उठ के लंदन थोड़ी ना चला जाएगा। अब इसको क्लैरिफाई करने के लिए नीचे एक पॉइंट क्या लिखा हुआ है, assume that the bill of exchange was signed by authorised person for the drawer company. Authorised person, अभी ऑथराइज्ड पर्सन भी तो इंडिया में ही होगा, यही अज्यूम करेंगे हम लोग, वही अज्यूम करके लिखेंगे। अब अगर किसी ने ये अज्यूम करके लिख दिया कि सर मान लो कि वो मतलब ड्रॉअर कंपनी इंडिया के बाहर है, मतलब वो जो ऑथराइज पर्सन है वो इंडिया के बाहर है, तो आईसीआई मेरे को लगता है ऑल्टरनेटिव आंसर में ये भी राइट दे देना चाहिए, देना चाहिए उनको, क्योंकि बच्चे के दिमाग में एक आ सकता है एक्सपोर्ट के लिए है तो बाहर वाला आदमी ही पेमेंट कर रहा होगा, बट टेक्निकली क्योंकि कंपनी इंडियन है, जो पर्सन ऑथराइज्ड होगा वो भी भारत का ही होगा, तो मेरे को ये चांसेस थोड़े कम लगते हैं इस केस में। एक ही आंसर बनता है कि it is an Indian instrument, inland instrument. Next, ये भी है एजेंसी का लास्ट पार्ट है, ये हमारे नोट्स में है। किस केस में एजेंट पर्सनल लायबल होता है और प्रिंसिपल लायबल नहीं होता? एक मैंने एग्जांपल दिया था ना, वो कोचिंग सेंटर जो मेरे को, वो कोचिंग एकेडमी जो मेरे को पोच करना चाहती है मेरे दोस्त के थ्रू। जब एजेंट ये डिस्क्लोज ना करे, ठीक है, कि वो एजेंट है, ठीक है, मतलब एजेंट ये बात डिस्क्लोज ना करे कि वो किसी और के बिहाफ पर काम कर रहा है, मतलब वो प्रिंसिपल को हाइड कर दे। दूसरा, जब वो प्रिटेंडेड एजेंट बने, एजेंट एक्चुअल में है नहीं बट ऐसा डिस्क्लोज कर रहा है कि एजेंट है। या तो जब वो एजेंट अपनी अथॉरिटी के पार जाके कोई काम करे, एक्सीड्स अथॉरिटी, या प्रिंसिपल ही इनकम्पिटेंट है, मतलब प्रिंसिपल बिकम्स अ माइनर, तब तो उस केस में एजेंट को हम लोग पकड़ सकते हैं, ठीक है।
State the rights of the, एक और चीज था कि अगर ए प्रिंसिपल आपका लोकली अवेलेबल नहीं है, इंडिया के बाहर कहीं अवेलेबल है, बाहर है, तो उस केस में भी एजेंट को आप पकड़ सकते हो। States the right of the indemnity holder when sued DCS. DCS मतलब अब अगर एक इंडेमनिटी होल्डर पर देखो ये तक आया है पेपर में दो नंबर का, हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में है कि भैया इंडेमनिटी होल्डर का, मैं खोल के भी दिखा सकता हूँ इंडेमनिटी होल्डर का राइट क्या है, हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में ये है। तो क्या है राइट? डीसीएस। डी सारे डैमेजेस रिकवर करेगा, सी सारे के सारा कॉन्ट्रैक्ट प्राइस रिकवर करेगा, एस जो सूट के चार्जेस हैं वो भी रिकवर करेगा। तो D is for damages, C is for compromise, S is for suit charges. ठीक है, फिर बोलता है सर आप डिफरेंस बिटवीन बताओ, ठीक है, contract of indemnity and contract of guarantee में, वो तो ईजी है सर इंडेमनिटी गारंटी का। देखो एक तो गारंटी में तीन पार्टी होती है, इंडेमनिटी में दो होती है। गारंटी में जो श्योरिटी की लाइबिलिटी है वो सेकेंडरी है, लेकिन इंडेमनिटी में जो इंडेमनीफायर की लाइबिलिटी है वो प्राइमरी है। गारंटी में जो आदमी जो श्योरिटी है वो गारंटी दे रहा है कि अगर उसने डिफॉल्ट किया तो मैं पेमेंट करूंगा, इंडेमनिटी में अगर लॉस हुआ तो मैं पेमेंट करूंगा। So it is different. Guarantee में तीन कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, इंडेमनिटी में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है। गारंटी में जो तीन कॉन्ट्रैक्ट होते हैं उसमें से एक कॉन्ट्रैक्ट इंप्लाइड होता है, लेकिन यहां पर जो तीन कॉन्ट्रैक्ट होते हैं उसमें से, सॉरी, यहां पर एक ही कॉन्ट्रैक्ट होता है और वो एक्सप्रेस होता है। ठीक है sir, threat to commit a suicide coercion है? Yes sir, a threat to commit a suicide is a coercion and the contract which is formed by it is voidable. ठीक है, लेकिन कमिटिंग सुसाइड कोर्शन नहीं होगा क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट हुआ ही नहीं। Threat to commit a suicide coercion. Okay, वापस से ऑक्शन सेल, सबसे पहला सर बिड बाय सेलर। ठीक है sir, bid by seller, bid by seller with और विदाउट नोटिफिकेशन। सर अगर विद नोटिफिकेशन कर रहा है means the seller has expressively reserved the title कि भैया वो भी ऑक्शन में पार्टिसिपेट करेगा, तब तो ठीक है। अगर विदाउट नोटिफिकेशन कर रहा है मतलब उसने ऑक्शनियर को बताया नहीं, तो ना तो सेलर पार्टिसिपेट कर सकता है ऑक्शन में, ना तो सेलर किसी और को अपॉइंट कर सकता है उसके बिहाफ पर पार्टिसिपेट करने के लिए। Next, bidder to retract from the bid. क्या एक बिडर बिड को अपनी पीछे खींच सकता है? हाँ sir, before the fall of the hammer वो कभी भी अपनी बिड को वापस खींच सकता है। ठीक है, क्योंकि हैमर फॉल होने से ही ओनरशिप ट्रांसफर होती है। Sir what is the effect of pretended bidding? Pretended bidding का इफेक्ट ये होता है कि वो सामने वाले के एंड पे वॉइडेबल होता है। वॉइडेबल का मतलब है कि सामने वाला कॉन्ट्रैक्ट कभी भी कैंसिल कर सकता है अगर आप प्रिटेंडेड बिडिंग कर रहे हो तो। So he can get the contract cancelled at any point of time that he wants to. ठीक है, अगर उसको पता चल जाए कि भैया ये ऑक्शन में प्रिटेंडेड बिडिंग है तो। ठीक है, नेक्स्ट फिर बोलता है explain the provisions relating to delivery of wrong quantity. Section number thirty seven है, इसमें अगर एक्सेस क्वांटिटी डिलीवर कर दी है तो आप क्या कर सकते हो, एक्सेस को रिफंड कर दो और अपना सिलेक्ट कर लो, मतलब अपना पकड़ लो। या तो आप क्या कर सकते हो, अगर एक्सेस को भी रख रहे हो तो पूरा पेमेंट करना होगा। Let's say short delivery किया है तो क्या कर सकते हो, पूरा कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकते हो।
जो आया है उसको एक्सेप्ट कर सकते हो, बाकी के लिए कंपेंसेशन भी क्लेम कर सकते हो। अगर मिक्स्ड डिलीवरी आई है तो आप पूरा कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकते हो, ठीक है, और सू कर सकते हो उसको डैमेजेस के लिए। So with this sir we complete the entire paper. अब भैया पेपर करने के बाद आपको एक चीज समझ में आ गई होगी कि कहाँ आप स्टैंड कर रहे हो। आपने ऑलरेडी काफी समय बर्बाद कर दिया है, और समय मत बर्बाद करिए। देखिए भैया सिंपल सी चीज है, रेस में सब दौड़ रहे हैं, सिर्फ पचास लोग रैंकर बनेंगे बस। एक बार आप इंटरमीडिएट के लेवल पर रैंकर बन गए तो आपका फ्यूचर सिक्योर है। कैसे? एक बार रैंकर बने, ठीक है, इंटर पे एक बिग फोर आपको सामने से ले लेगा, बिग फोर में गए, फाइनल में अगर रैंक नहीं भी आई या भगवान ना करे एक अटेम्प्ट में नहीं भी निकला, वही आपको परमानेंट नौकरी देंगे with a higher package. 99% cases में यही होता है। और रैंक कैसे आएगी? जल्दी शुरुआत करने से, क्योंकि आप जो टाइम बर्बाद कर रहे हो ना, एवरी डे चार क्लासेस हो रही हैं प्लस पर सितंबर बैच की, चार क्लास अगर आप तीस दिन बर्बाद कर रहे हो, रिजल्ट मैं आपको बता देता हूं, रिजल्ट का आप जानना चाहते हो, दिवाली इस बार होगी रंगीन, बस इतने से समझ लो रिजल्ट के बारे में। दिवाली बहुत रंगीन होने वाली है इस बार, ठीक है। अब वो रंग खुशी के होंगे या खून के, वो समय बताएगा आपको, बट समय बर्बाद मत करिए। तीस दिन अभी भी बाकी है दिवाली को, thirty days, thirty into four, एक सौ बीस क्लास की बात है। एक सौ बीस क्लास आप उस आदमी से पीछे हो तो क्या आप उससे आगे बढ़ पाओगे? सोचने वाली बात है। Thank you so much for watching guys. मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट, आपका educator C S C S Shantam Gupta. नीचे कमेंट में जरूर बताना कि वीडियो कैसा लगा, कोई क्वेश्चन हो वो भी डालना, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इंडिया का नंबर वन चैनल है ये फाउंडेशन एजुकेशन के लिए। Thank you so much for watching guys, bye bye.